आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, तो आज का हमारा क्वेश्चन हमसे बोल रहा है, during a scientific study four similar sound waves are propagated through four different media. मतलब साउंड वेव सेम थी लेकिन मीडियम हमने अलग-अलग किया था सबके लिए। Through which of the four given options would the sound wave have travelled the farthest. तो साउंड वेव सबसे दूर तक किसमें ट्रेवल करी होगी? तो सिंपल है, साउंड वेव्स की स्पीड जिसमें जितनी ज़्यादा उसमें उतनी ज़्यादा दूर तक वो ट्रेवल कर पाएगा, ये तो हम समझ सकते हैं। तो साउंड की जो स्पीड है वो सबसे ज़्यादा होती है सॉलिड्स में, सॉलिड्स से थोड़ी कम होती है लिक्विड्स में, और लिक्विड से भी कम होती है गैसेस में। इन तीनों के अलावा एक और सीन बचता है वैक्यूम। तो वैक्यूम में कोई भी मीडियम नहीं है, तो speed of sound in vacuum zero होती है, क्योंकि साउंड को एटलीस्ट मीडियम चाहिए ट्रेवल करने के लिए। वैक्यूम में कोई मीडियम नहीं है तो साउंड ट्रेवल ही नहीं कर सकता। ठीक है, तो इतनी बातें हम समझ गए। इनमें से सबसे दूर किस में ट्रेवल करेगी? एयर में। एयर है गैसेस। तो देखते हैं क्या मेरे पास लिक्विड या सॉलिड का ऑप्शन है, क्योंकि इसमें ज़्यादा फास्ट ट्रेवल करती है तो ज़्यादा दूर तक जाएगी। ओशन, ये लिक्विड्स हैं, तो ये ओशन अभी तक का तो बेटर ऑप्शन है। फिर है आउटर स्पेस। आउटर स्पेस तो वैक्यूम है, तो वैक्यूम में तो ट्रेवल ही नहीं कर सकती, तो ये तो बिल्कुल गलत है। ये भी गलत हो गया क्योंकि हमें पता है ओशन एक बेटर ऑप्शन मिला हुआ अभी तक। क्या हम सॉलिड्स में कुछ ढूंढ सकते हैं? तो लास्ट ऑप्शन है रॉकी माउंटेन्स, जो कि सॉलिड्स है। ऑब्वियसली इन सब में से सबसे ज़्यादा तेज़ अब वो सॉलिड्स में ही ट्रैवल करेगा, तो सबसे ज़्यादा दूर तक इसी में ट्रैवल करेगा। ठीक है, ध्यान रखना कि जिसमें जितनी ज़्यादा स्पीड से वो ट्रैवल करते हैं उसमें उतने ही ज़्यादा कम एनर्जी लॉसेस होते हैं। ठीक है, और जितने कम एनर्जी लॉसेस वो उतनी ईजिली उतनी दूरी तक ट्रैवल कर सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा दूरी तक बिना डाई आउट करे। ठीक है, तो सॉलिड्स में स्पीड सबसे ज़्यादा होती है, एनर्जी लॉसेस सबसे कम होते हैं। तो इसके साथ ये क्वेश्चन हमारा हो जाता है कंप्लीट।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।